नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूं दोस्तों, स्पीशीज इन न्यूज। आपको पता है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए biodiversity पार्ट कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्पेशली UPSC Prelims या PCS Prelims के लिए। अब तो UPSC Prelims आने वाला है, तो इस तरह की प्रीलिम्स बूस्टेज मैं आपके लिए लेके आया करूंगा। आज हम डिस्कस करेंगे जितने स्पीशीज न्यूज में रेलेवेंट रहा है पिछले एक साल में, इसका एक पीपीटी में बनाया हूं। इसमें टोटल 72 स्पीशीज आता है दोस्तों। तो ये वीडियो मैं चार पार्ट्स में बनाऊंगा, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4। ये एक दो या तीन दिन में मैं खत्म करूंगा, आप टेंशन मत लीजिए। तो आज पार्ट 1 डिस्कस करेंगे, जिसमें करीब 12-13 स्पीशीज के बारे में हम डिटेली डिस्कस करेंगे, जो आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। तो जुड़े रहिए। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहले हमारा रॉयल बंगाल टाइगर। ये न्यूज में पिछली साल आया था जब यूनियन environment मिनिस्टर ने ऑल इंडिया टाइगर सेंसस 2018 का एक डिटेल रिपोर्ट रिलीज किया था। देखिए टाइगर्स का हैबिटेट कौन कौन सा है, rain forest, grasslands, savannas and even mangrove swamps. Mangrove swamps का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है रॉयल बंगाल टाइगर, जो सुंदरबंस में देखने को आपको मिलेगा। अब देखिए टाइगर रेंज कंट्रीज होता है, मैक्सिमम कंट्रीज जो है साउथ एशिया या साउथ ईस्ट एशिया में है। टाइगर रेंज कंट्रीज मतलब वो कंट्रीज है दोस्तों जहां टाइगर्स फ्रीली घूम सकता है और जहां टाइगर्स की पॉपुलेशन भी सबसे ज्यादा आपको मिलेगा, जैसे India, Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, Indonesia, Laos PDR, Malaysia, Myanmar, Nepal, Russia, Thailand and Vietnam. तेरह के तेरह कंट्रीज इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। इंडिया में डिस्ट्रीब्यूशन 5 लैंडस्केप्स में आपको मिलेगा। सबसे पहला है Shivalik hills and Gangetic plains, फिर सेंट्रल एंड ईस्टर्न घाट्स, फिर वेस्टर्न घाट्स, फिर north east hills and Brahmaputra and finally the Sundarbans. ठीक है दोस्तों, इसका कंजर्वेशन स्टेटस देखिए। IUCN International Union of Conservation of Nature का रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में आता है। अगला है दोस्तों एशियाटिक लायन। ये न्यूज में इसलिए आया था जब Wildlife Institute of India along with Gujarat forest department 6 नए लोकेशन साइट्स आइडेंटिफाई किए थे, other than Kuno Palpur wildlife sanctuary under project lion. आप मुझे बताइए Kuno Palpur wildlife sanctuary कौन से स्टेट में है, वेरी इंपॉर्टेंट, काफी न्यूज में आया था। आप देखिए प्रोजेक्ट लायन तो लायन का कंजर्वेशन के लिए बनाया था गवर्नमेंट के द्वारा। अब कुछ डिटेल्स है। Asiatic lions are slightly smaller than African lions. African lion से थोड़ा सा छोटा है एशियाटिक लायंस, एंड इसके एक आइडेंटिफिकेशन है, Asiatic lion has a longitudinal fold of skin running along its belly. इनके जो बेली एरिया में ना इस तरह लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड ऑफ स्किन है जो अफ्रीकन लायंस में आपको नहीं मिलेगा। तो ये एशियाटिक लायंस का एक स्पेशलिटी है। एंड हैबिटेट तो आपको पता ही होगा, Gir national park and wildlife sanctuary में है जो गुजरात में है। फूड हैबिट्स देखिए, चीतल, नीलगाय, सांभार, बफलोस, गोट्स, ये सबको ये खाते हैं। इसकी कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, International Union of Conservation of Nature का रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है। हमारा साइट्स में अपेंडिक्स 1 है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 है। अब ये साइट्स क्या है आपको बताने की जरूरत नहीं है ना, साइट्स वो होता है दोस्तों जो ट्रेडिंग होता है, एनिमल स्किन्स का या एनिमल का कोई भी पार्ट का जो इलीगल ट्रेडिंग होता है उसको रोकने के लिए साइट्स बनाया था। तो इस साइट्स जो है इसका अपेंडिक्स वन मतलब टॉप प्रायोरिटी है, एशियाटिक लायंस को दिया हुआ है। अगला है African elephants. IUCN declares African elephants as critically endangered and savanna elephants as endangered, इसलिए न्यूज में आया था। IUCN ने अफ्रीकन एलिफेंट्स को, अफ्रीकन एलिफेंट्स मतलब लार्जेस्ट मैमल ऑन अर्थ है, सबसे बड़ा एलिफेंट अफ्रीकन एलिफेंट्स है, इनको क्रिटिकली एंडेंजर्ड डिक्लेयर किया। एंड जो सवन्ना एलिफेंट्स है जिसको बुश एलिफेंट्स भी बोलते हैं, इसको एंडेंजर्ड डिक्लेयर किया था। अब देखिए, they are slightly larger than Asian elephants and can be identified by their larger ears. देखिए अफ्रीकन एलिफेंट्स देखने से आपको पता चल जाएगा ये एशियन एलिफेंट से बिल्कुल अलग है। मतलब इसकी जो ईयर्स है, इसके जो पिन्ना रीजियन है ये बहुत बड़ा है एंड इनके जो टस्क है ये भी देखिए ये भी काफ़ी बड़ा रहता है। कलर में भी थोड़ा सा डिफरेंस है एंड जो स्किन का जो स्ट्रक्चर है इसमें भी डिफरेंस है। And elephants are matriarchal, this is very important, it means they live in female led groups. Elephant groups को हमेशा एक फीमेल लीड करता है, ठीक है। The matriarch will be the biggest and oldest. Obvious ही बात है, लीड वही करेंगे जो सबसे बिगेस्ट है एंड सबसे ओल्डेस्ट है। And African elephants are keystone species. अब ये की स्टोन स्पीशीज क्या है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए की स्टोन स्पीशीज ऐसा एक स्पीशीज होता है that play a critical role in their ecosystem. कहने का मतलब ये है दोस्तों, अगर ये स्पीशीज या एनिमल एक्सटिंक्ट हो जाता है तो पूरे इकोसिस्टम को ये अफेक्ट करेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं बता देता हूँ, जैसे कि लायंस है, टाइगर्स है, ये कई सारे एनिमल्स को खाते हैं, जैसे जो डियर है, जो नीलगाय, सांभार, सब एग्जाम्पल्स मैंने बोला था ना, ये सबको ये खाता है। तो ये जो बैलेंस है ना, अगर ये कार्निवोर्स नहीं रहेगा तो इस तरह की जो डियर्स का पॉपुलेशन ज्यादा हो जाएगा। डियर्स का पॉपुलेशन ज्यादा होने से बेसिकली जो हर्बीवोर्स है उनका पॉपुलेशन ज्यादा होने से क्या होगा, जितने भी ग्रासलैंड्स है वो ग्रास पूरे खा जाएंगे, ठीक है, इस तरह प्रॉब्लम्स हो जाएगा। तो हमारी जो इकोसिस्टम है ये म्यूचुअली बैलेंस्ड है, तो कोई भी स्पीशीज एक्सटिंक्ट होने से इकोसिस्टम को अफेक्ट करेगा। और कुछ स्पीशीज एक्सटिंक्ट होने से भी इतना ज्यादा अफेक्ट नहीं करेगा इकोसिस्टम में, पर कुछ स्पीशीज जो है, जैसे ये अफ्रीकन एलिफेंट है या फिर टाइगर्स हो गया, लायन हो गया, ये सब एक्सटिंक्ट होने से पूरे इकोसिस्टम का बैलेंस जो है ना ये बिगाड़ देगा। ऐसे स्पीशीज को की स्टोन स्पीशीज बोलते हैं, ये आप ध्यान दीजिएगा। बेसिकली डेफिनेशन ये है, they play a critical role in their ecosystem. And also African elephants are also known as ecosystem engineers, क्योंकि they shape their habitat in many ways. Ecosystem engineers मतलब वो होता है दोस्तों, अपने हैबिटेट को ये शेप करते हैं। आपको पता होगा जहां एलिफेंट्स रहता है ना एक ग्रुप में, वो एरिया का डिजाइन ही कुछ अलग हो जाता है, ठीक है, इसलिए इनको इकोसिस्टम इंजीनियर्स भी बोलते हैं। इसके रेंज देखिए, distribution of African elephants is throughout the savannas of sub Saharan Africa and rain forest of central and west Africa. Sub Saharan मतलब जो सहारा डेजर्ट के एरियाज है।
अब देखिए there are two subspecies of African elephants. कौन कौन सा है? एक है अफ्रीकन सवन्ना और बुश एलिफेंट। एक्चुअली देखिए दोस्तों, सबसे लार्जेस्ट एनिमल जो है बुश एलिफेंट्स है या अफ्रीकन सवना एलिफेंट जो है, ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और एक है अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट्स। ये जो अफ्रीकन सवन्ना एलिफेंट है ये आपको सब सहारन अफ्रीका में मिलेगा। इसका जो कैटेगराइजेशन है वो एंडेंजर्ड है। एंड अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट इससे छोटा है और ये सेंट्रल एंड वेस्ट अफ्रीका में मिलेगा। ये आपको आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड में मिलेगा, राइट। अगला है एशियन एलिफेंट्स, अपना प्यारा हाथी, largest land mammal on Asian continent. Asian continent का सबसे लार्जेस्ट लैंड मैमल आप बोल सकते हो। देखने से आपको पता चल जाएगा अफ्रीकन एलिफेंट से बिल्कुल अलग है। थोड़ा सा सुंदर मुझे हमारे एशियन एलिफेंट ही दिखता है, है कि नहीं दोस्तों? They inhabit dry to wet forest and grassland habit in 13 range countries spanning South and Southeast Asia. Main habitat आपको मिलेगा इंडिया में, नेपाल में, बांग्लादेश में, भूटान में, म्यांमार में, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब एलिफेंट एरियाज जो है या एलिफेंट रिजर्व जो है बहुत सारे हैं, तो इतना इंपॉर्टेंट मैं नहीं बोलूंगा। फिर भी अगर कोई रिजर्व जो हाँ एलिफेंट का बहुत ज़्यादा न्यूज़ आता है एलिफेंट से रिलेटेड, तो आप पढ़ लीजिएगा। जैसे रिसेंटली आई होप आसाम में एक एरिया में नेशनल पार्क में लाइटनिंग की वजह से कई सारे एलिफेंट्स का डेथ हो गया था। मैंने एक वीडियो भी बनाया था, पर अभी मैं खुद याद नहीं कर पा रहा हूँ वो कौन सा नेशनल पार्क या कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। आप मुझे बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। तो तब ये स्पीशीज इंपॉर्टेंट हो जाता है, है कि नहीं दोस्तों? अब कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है, साइट्स में अपेंडिक्स 1 है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 1, राइट। अब एशियन एलिफेंट्स का भी 3 सब स्पीशीज है, एक है इंडियन, फिर है सुमात्रन और एक श्रीलंकन। सुमात्रन मतलब जो इंडोनेशियन आइलैंड है। Indian has the widest range and accounts for the majority of remaining elephants on the continent. तो सबसे ज्यादा आपको इंडिया में मिलेगा। एंड एलिफेंट सेंसस जो है वंस इन 5 इयर्स कंडक्ट करता है अंडर प्रोजेक्ट एलिफेंट। लास्ट हुआ था 2017 में, अब होगा 2022 में। Karnataka has the highest number of elephants followed by Assam and Kerala, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कर्नाटका में, फिर आसाम में, फिर केरला में है। अगला है the great Indian bustard, why in news. मुझे लगता है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड तो इतना ज्यादा न्यूज में आया था कि इसके बिना कोई क्वेश्चन पेपर अभी बन ही नहीं सकता। देखिए, ministry of environment and climate change ने वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी के साथ मिलकर एक यूनिक इनिशिएटिव लेके आया है, फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर। अब ये क्या होता है ये मैं आपको बताता हूं। इससे पहले आपको एक बात समझना पड़ेगा, ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है this is one of the heaviest flying birds. इसका वेट जो है 15 किलो तक हो जाता है। अब प्रॉब्लम क्या है ना, इसकी वेट ज्यादा है, इसी की वजह से इसकी जो फ्लाइंग ऑल्टीट्यूड है ये ज्यादा नहीं होता। इसकी जो फ्लाइंग हाइट है ना ये धरती से ज्यादा हाइट में नहीं होता। इसी की वजह से क्या होता है ना, ये जो हाई पावर ट्रांसमिशन लाइंस होते हैं इसमें ये टकराता है। ऊपर से इनका और एक प्रॉब्लम ये है, ये सामने देख के फ्लाइंग नहीं करता है, ये नीचे देख के फ्लाइंग करता है। इसी की वजह से हमेशा इनका जितने हाई पावर ट्रांसमिशन लाइंस हैं इसमें टकरा कर डेथ हो जाता है। अब आपको पता है हाई पावर ट्रांसमिशन लाइंस में काफी हाई वोल्टेज होता है, जैसे टच हो जाता है बर्ड्स मर जाएगा, है कि नहीं। अब इसलिए पिछली साल हमारे जो पुराना चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है बोबडे साहब ने एक बार बोला था कि जितने पावर कंपनी से गुजरात राजस्थान एरिया में बेसिकली जहां ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का हैबिटेट है उधर जितने भी हाई पावर ट्रांसमिशन लाइन्स है उनको अंडरग्राउंड करने के लिए ताकि ये बच जाए, ठीक है, तब ये न्यूज में आया था। और ministry of environment and climate change की तरफ से जो फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर आया इसलिए भी न्यूज में आया था। अब ये फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर क्या होता है, देखिए हाई पावर ट्रांसमिशन लाइंस में एक रिफ्लेक्टर लगाएगा, ऐसा रिफ्लेक्टर जो ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड 50 मीटर दूरी से भी देख सकता है, ठीक है, तो देखते देखते ही ये डाइवर्ट हो जाएगा कहीं और, तो इसलिए ये फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर सेटअप किया था, ठीक है, समझ गए। आप देखिए इसकी हैबिटेट जो है इंडियन सबकॉन्टिनेंट के लिए एंडेमिक है, मतलब इंडियन सबकॉन्टिनेंट से ये रिलेट करता है। इंडिया में सबसे ज्यादा आपको राजस्थान, राजस्थान में जो डेसर्ट नेशनल पार्क है, ये डेसर्ट नेशनल पार्क के बारे में पिछले साल प्रीलिम्स में क्वेश्चन आया था, ध्यान दीजिएगा। डेसर्ट नेशनल पार्क दो डिस्ट्रिक्ट्स में फैला हुआ है, ये स्टेटमेंट आया था प्रीलिम्स में। मुझे लगता है राजस्थान का स्टेट बर्ड भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, एक बार क्रॉस चेक कीजिएगा। और गुजरात में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटका में, आंध्र प्रदेश में एंड इवन पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान में जो थार डेसर्ट का एरिया ना, चोलिस्तान बोलते हैं जिसको, उस एरिया में भी आपको मिलेगा। इसकी जो कंजर्वेशन स्टेटस है आईयूसीएन में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है and wild life protection act 1972 का शेड्यूल 1 में है। Food habits, they are omnivores, omnivores मतलब ये प्लांट्स भी खाते हैं, एनिमल्स भी खाते हैं। इंडियन गवर्नमेंट ने कई सारे कंजर्वेशन इनिशिएटिव्स भी लेके आया था, जैसे प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, ये एक्चुअली राजस्थान गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था for identifying and fencing of bustard breeding grounds, basically इनकी कंजर्वेशन के लिए। और फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। अगला है वल्चर्स इन इंडिया। न्यूज में इसलिए आया था, national board for wild life जो है they have approved action plan for vulture conservation from 2020 to 2025। अब ये वल्चर का कंजर्वेशन होगा, इसके लिए national board for wild life ने अप्रूवल भी दे दिया। देखिए दोस्तों एक बात मैं आपको बताऊं, ये जो national board for wild life है ना, इसके बारे में ठीक से पढ़ लीजिएगा। मैंने कई बार आपके साथ डिस्कस किया भी हूँ, अब मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, फिर भी इसमें कितने मेंबर्स हैं, इनके चेयरपर्सन कौन होता है, ये सब आप पढ़ लीजिएगा। Vultures are medium to large size birds of prey. They are known for eating carrion, the bodies of dead animals. Vulture के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत तो मुझे नहीं लगता, आप सबको पता होगा ये डेड एनिमल्स को खाते हैं, इसका फेवरेट है डेड बॉडीज जो है। Vultures are sociable creatures and are often seen as a collective unit. ये एक कलेक्शन में मिलेगा आपको, ठीक है, बहुत सारे भीड़ में मिलेगा। Out of 23 species of vultures in the world, 9 are found in India. ये सारे स्टेटमेंट्स इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस तरह के स्टेटमेंट्स आ सकता है पीसीएस में या यूपीएससी में। इसकी हैबिटेट देखिए, preferred habitats of the vultures are deserts, savannas, grassland near a water source. तो ये बात पक्का है, इनको वाटर सोर्स चाहिए। वाटर सोर्स के पास में जितने डेजर्ट, सवनास, ग्रासलैंड्स वगैरह होता है ना, उधर सबसे ज्यादा ये दिखता है। It also inhabits open mountain ranges up to 3000 metres above sea level. तो सी लेवल से 3000 मीटर्स ऊपर जितने भी माउंटेन रेंजेस हैं उधर भी आपको वल्चर्स का हैबिटेट मिलेगा। डिस्ट्रीब्यूशन जो है ये वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब हर जगह में आपको मिलेगा, पर they are absent from Australia and most oceanic islands. This is very important. Australian continent में आपको नहीं मिलेगा एंड जितने भी ओशियानिक आइलैंड्स है उस एरिया में उधर भी आपको नहीं मिलेगा। इसकी कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, देखिए अलग अलग कंजर्वेशन स्टेटस है, मतलब कई सारे वल्चर्स है। मैंने आपको इस स्लाइड में बोला था ना, करीब 23 स्पीशीज ऑफ वल्चर्स है दुनिया में। तो व्हाइट रम्प वल्चर है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, स्लेंडर बिली वल्चर है जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, लॉन्ग बिल्ड वल्चर है वो भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, एंड रेड हेडेड वल्चर है वो भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। फिर Egyptian, Himalayan griffon, cinereous vulture वो नियर थ्रेटेंड है, बेडेड वल्चर नियर थ्रेटेंड है, ग्रिफोन वल्चर लीस्ट कंसर्न है। देखिए कई सारे वल्चर्स है जिसमें कुछ है लीस्ट कंसर्न और कुछ है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। देखिए आईयूसीएन का जो रेड लिस्ट है ना उसमें कई सारे स्टेटस है, एक है लीस्ट कंसर्न, फिर एंडेंजर्ड, फिर क्रिटिकली एंडेंजर्ड, फिर एक्सटिंक्ट, नियर टू एक्सटिंक्ट, ऐसे कई सारे क्लासिफिकेशन है। जो लीस्ट कंसर्न है ना इसके मतलब, मतलब यह है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा खासा हैबिटेट है, पॉपुलेशन है। तो जो ग्रिफोन वल्चर है इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बताया जा रहा है। साइट्स का अपेंडिक्स 2 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में है। अब एक चीज मैं आपको बता देता हूं, देखिए क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, white rumped, slender billed, long billed, red headed, Himalayan griffon, ये सब क्या है, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, पिछले बार भी एक क्वेश्चन आया था जिसमें आंसर था शायद बटरफ्लाइज। ठीक है, मतलब ऐसे ही कुछ नाम पूछा था, ये कौन सा स्पीशीज है, ऐसे क्वेश्चन आया था। आप देखिए वल्चर कंजर्वेशन के बारे में थोड़ा डिटेल बता देता हूं मैं। इंडिया में वल्चर कंजर्वेशन सेंटर सेटअप किया है उत्तर प्रदेश में, त्रिपुरा में, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, ये सब जगह में अभी होगा। इसके ब्रीडिंग सेंटर भी सेटअप करेंगे। वल्चर सेफ जोन क्या होता है? Establishment of at least one vulture safe zone in each state for the conservation of remnant population in that state. देखिए बेसिकली कुछ नहीं, उनके लिए सेफ जोन बना रहे हैं इनके कंजर्वेशन के लिए। तो ये जो वल्चर कंजर्वेशन प्लान है ना 2020-2025 के लिए, इसमें ये सारे पॉइंट्स हैं, ये मैं बता रहा हूँ। ठीक है, एक तो वल्चर कंजर्वेशन सेंटर सेटअप करेंगे, फिर वल्चर सेफ जोन हर स्टेट में at least one vulture safe zone create करेंगे जहां इनकी पॉपुलेशन ज्यादा है, हैबिटेट ज्यादा है। और रेस्क्यू सेंटर्स भी ये कहाँ कहाँ पे है? एक तो हरियाणा में पिंजौर में, मध्य प्रदेश का कैपिटल भोपाल में, आसाम के कैपिटल गुवाहाटी में एंड तेलंगाना का कैपिटल हैदराबाद में। And there are currently no dedicated rescue centres for treating vultures. ये भी आप ध्यान दीजिएगा, इस तरह की स्टेटमेंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। अभी के लिए कोई डेडिकेटेड रेस्क्यू सेंटर्स नहीं है वल्चर्स के लिए। Toxic drugs, a system to automatically remove a drug from veterinary use if it is found to be toxic to vultures with the help of Drugs Controller General of India. देखिए this is also very important. ये क्या है ना दोस्तों, ये क्वेश्चन भी एक बार UPSC Prelims में आया था।
मैं बता देता हूं क्या है। देखिए, कुछ ड्रग्स जो होता है वो कुछ एनिमल्स के शरीर में यूज होता है। देखिए वेटनरी यूज होता है ना, मतलब जो घर के पेट डॉग्स है या पेट कैट्स है या कोई भी जानवर जो जू में रहता है, उनको जब कुछ डिसीज हो जाता है तो वेटनरी सर्जन के पास लेके आता है, तो वो कुछ एंटीबायोटिक ड्रग्स वगैरह इंजेक्ट करते हैं। जब ये मर जाएगा, अगर गलती से ये डेड बॉडीज ये वल्चर फीड करेगा या खा जाएगा, तो ये जो टॉक्सिक ड्रग्स है ना इनके शरीर में आ जाएगा, तो इनका डेथ हो सकता है। ऐसा हुआ भी है कई कंट्रीज में। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मुझे याद नहीं आ रहा है, पूछा था, ठीक है। तो देखिए ये जो टॉक्सिक ड्रग्स को रिमूव करने का एक सिस्टम बनाएगा, ये बताया जा रहा है वल्चर कंजर्वेशन 2020 टू 2025 में। वल्चर सेंसस कंडक्ट कराएगा, मतलब वल्चर कितना है वो काउंट करेगा। Coordinated nationwide vulture counting involving forest departments, Bombay Natural History Society, research institutes, non-profits and members of the public. मतलब बेसिकली सेंसस जो कंडक्ट कराएगा इसमें केवल गवर्नमेंट नहीं, काफी सारे non profit organisation, public members का इन्वॉल्वमेंट भी होगा, ये बताया जा रहा है। And database on threats to vulture, a database on emerging threats to vulture, vulture conservation के अगेंस्ट क्या क्या थ्रेट्स है इसके लिए भी एक डेटाबेस बनाएगा। यह सब बताया जा रहा है किसमें, action plan for vulture conservation 2020-2025 में। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए मैंने अलग सा कुछ पॉइंट आपको बता दिया। अगला दोस्तों कैराकल, ये न्यूज में क्यों आया था? National Board for Wildlife includes the caracal in the list of endangered species. ये भी एक साल के अंदर ही हुआ था। कैराकल आप देख सकते हो बिल्ली जैसा दिखता है, बड़ा सुंदर जानवर है। It is a medium sized wild cat native to Africa, Middle East, Central Asia and South Asia including India. Basically wild cat ही है ये, ये Africa, Middle East, Central Asia हर जगह में आपको दिखेगा। Population of this cat is increasing in Africa while its numbers are declining Asia. Very important statement. Africa में इसकी जो पॉपुलेशन है इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है एंड एशिया में डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, इंडिया में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है एंड कुछ एरियाज में जहां इनकी पॉपुलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है उधर लीस्ट कंसर्न है। साइट्स का अपेंडिक्स 1 है एशियन में, अपेंडिक्स 2 है अथर्स में। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 जो हमारा इंडियन गवर्नमेंट का है उसमें शेड्यूल 1 में है। हैबिटेट देखिए राजस्थान, कच्छ, कच्छ क्या है एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है गुजरात में, and parts of MP earlier caracals could be found in arid and semi arid scrub forest of 13 Indian states. Basically जो एरिड फॉरेस्ट है या सेमी एरिड स्क्रब फॉरेस्ट है उधर आपको ये कैराकल मिलेगा करीब 13 इंडियन स्टेट्स में, राइट। एक नॉक्टर्नल एनिमल है। नॉक्टर्नल एनिमल मतलब ये एक्टिव होता है नाइट में। फूड हैबिट्स देखिए, कार्निवोर है, नॉनवेज खाता है, छोटे मोटे मैमल्स, बर्ड्स, रोडेंट्स को खाते हैं ये। सिग्निफिकेंस क्या है? Caracal has traditionally been valued for its flexibility and its extraordinary ability to catch birds in flight. आप बस यूट्यूब में सर्च कीजिए कैराकल्स का जो स्किल है ना फ्लाइंग बर्ड्स को पकड़ने का, आपको कई सारे वीडियोस मिलेगा। ये बहुत मस्त तरीके से फ्लाइंग बर्ड्स को पकड़ता है अच्छा जंप करके। हिस्टोरिकल एविडेंस भी ऐसे related. Earliest evidence of caracal in the subcontinent comes from a fossil dating back to the civilization of Indus Valley. देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन से भी इसका एक फोसिल मिला है, तो इसके अर्लीस्ट एविडेंस आप रिलेट कर सकते हो इंडस वैली सिविलाइजेशन से। These are very important points, ध्यान दीजिएगा। अगला है हिमालयन ब्राउन बेयर। ये न्यूज में क्यों आया था? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने एक स्टडी रिलीज किया था, adaptive spatial planning of protected area network for conserving Himalayan brown bear. Himalayan brown bear के कंजर्वेशन से रिलेटेड है and it is one of the largest carnivores in the highlands of Himalayas. Himalayan highlands में लार्जेस्ट कार्निवोर्स है हिमालयन ब्राउन बेयर। एंड आपको ये इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, भूटान जैसे कंट्रीज में मिलेगा, जिसमें इंडिया एंड पाकिस्तान के जो हाईलैंड्स है हिमालयन एरिया से उधर सबसे ज्यादा मिलेगा। स्मॉल पॉपुलेशन जो है टिबेट में और भूटान में। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में है। आप देखिए इनके फूड हैबिट्स क्या क्या है। एक तो ये कार्निवोर्स है एंड ओमनिवोर्स भी है, मैंने आपको बता दिया, मतलब प्लांट्स एंड एनिमल्स दोनों खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, बेरीज खाते हैं, and they prey on large mammals too, including sheep, goats etcetera, right. Threats क्या क्या है? एक तो इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है धीरे धीरे, and killing by livestock herders, उधर जो हर्डर लोग हैं वो लोग खाने के लिए भी इनको मार देते हैं, एंड पोचिंग भी होता है फॉर फर, इनके जो फर है इसके लिए पोचिंग करते हैं, एंड इलीगल बॉडी पार्ट्स का ट्रेडिंग भी होता है। तो हर एक एनिमल के साथ रहता है दोस्तों ये जो इलीगल बॉडी पार्ट्स का ट्रेडिंग वगैरह, इसी के लिए साइट्स बनाया था, ठीक है दोस्तों। अगला है क्रोकोडाइल्स इन इंडिया। देखिए मगर और marsh crocodile is a medium to large crocodilian species, it has a distinctive aspect and is most alligator like of all crocodile species. दोस्तों मैंने डेली न्यूज में, मैंने नहीं हर्षित सर ने डेली न्यूज में क्रोकोडाइल्स के बारे में एक न्यूज बोला था करीब एक हफ्ते पहले। ये बोला था कि ओडिशा में केंद्रापारा आई थी, केंद्रापारा में ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहां इंडिया में जो तीन क्रोकोडाइल स्पीशीज दिखते हैं तीनों की प्रेजेंस है। तो ये न्यूज हमने कवर किया था, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। Habitat, it is a fresh water crocodile native to southern Iran to the Indian subcontinent. तो सदर्न ईरान से ईस्टर्न साइड में इंडिया तक आपको फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल मिलेगा, ठीक है। फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल्स भी रहता है, सी वाटर क्रोकोडाइल्स भी रहता है। इसमें फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल आपको ईरान से इंडिया तक मिलेगा। It is extinct in Bhutan and Myanmar, this is very important. Bhutan Myanmar में ही एक्सटिंक्ट ही हो गया, बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो गया। कंजर्वेशन स्टेटस आईयूसीएन का वल्नरेबल में है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है। अब एस्टुअरिन और salt water crocodile is considered the earth's largest living crocodile species native to salt water habitats and brackish wetlands. Brackish मतलब जो सलाइन वाटर है, नमकीन पानी है। आप देखिए ये जो salt water crocodile crocodile species में सबसे लार्जेस्ट है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। इनके हैबिटेट कहाँ कहाँ पे है? ऑब्वियसली सलाइन वाटर में, सी वाटर में रहेगा, इंडिया की ईस्ट कोस्ट में, साउथ ईस्ट एशिया में, नॉर्थ एंड ऑस्ट्रेलिया में। इनके कंजर्वेशन स्टेटस जो है लीस्ट कंसर्न है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा खासा पॉपुलेशन है, हैबिटेट भी अच्छा है।
फिर एक gharial is also known as the gavial और the fish eating crocodile. Distribution देखिए, it was once found across Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Nepal and Pakistan. इन सारे कंट्रीज में एक टाइम पे दिखता था। However, currently it survives in several and severely fragmented populations in India and Nepal. आजकल केवल आपको इंडिया एंड नेपाल में मिलेगा घड़ियाल जो है। प्रोटेक्टेड एरियाज देखिए, national Chambal sanctuary and Katarnia Ghat wild life sanctuary, very important, ध्यान दीजिएगा, ये घड़ियाल का कंजर्वेशन एरियाज है। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में है। अब है दोस्तों Kolar leaf nosed bat, very important. Bat Conservation Society has been entrusted with drawing up a conservation plan for Kolar leaf nosed bat. आप देखिए कोलार कहाँ पे, सबसे पहले ये बताते हैं तो कोलार गोल्ड माइंस आपने सुना ही होगा, जो केजीएफ मूवी आया था उसमें तो कोलार गोल्ड माइंस जो है और ज्यादा एक्सपोजर मिल गया इनको। अब ये जो कोलार लीफ नोज बैट, ये भी काफी न्यूज में आया था, इनका कंजर्वेशन भी अभी शुरू होने वाला है बाई बैट कंजर्वेशन सोसाइटी। अब देखिए इनकी जो स्पीशीज है ये फैमिली हिप्पोसिडेरिडे से रिलेट करता है। अब ये फैमिली वगैरह याद करने की जरूरत नहीं है, इस तरह कम ही पूछता है UPSC. It is endemic to India and is currently only known from one cave in Hanumanahalli village in Kolar district, Karnataka. तो अभी हमें इंडिया में केवल कोलार डिस्ट्रिक्ट में हनुमनहल्ली विलेज में एक केव में, केव एक गुफा में इसका हैबिटेट मिलेगा। Natural habitat normally subtropical and tropical dry forest and caves है। मैक्सिमम ये जो कोलार लीफ नोज बैट है ना दोस्तों, ये आपको केव्स में मिलेगा, गुफा में। अब देखिए bats play a vital role in regeneration, insect cleansers and seed dispersal agents. ठीक है, सीड डिस्पर्सल करते हैं, इंसेक्ट क्लींसर्स करते हैं, ये सब बैट का नेचुरल रोल है, एक वाइटल रोल भी है रीजनरेशन में। सीड डिस्पर्सल मतलब क्या होता है दोस्तों? देखिए seed dispersal is the movement, spread और ट्रांसपोर्ट ऑफ सीड्स। सीड्स को एक जगह से दूसरे जगह लेके जाना वाला जो प्रोसेस है, इसमें नेचुरल भी है, जैसे हवा से होता है, विंड से, ग्रेविटी से होता है, ठीक है, ग्रेविटी से भी नीचे गिर जाता है सीड्स, और उस सीड्स को कोई और एनिमल खाएगा, वो जाके कहीं एक्सक्रीट करेगा या उसके मुंह से गिर जाएगा। इस तरह सीड्स जो है स्प्रेड हो जाता है बर्ड से, एनिमल से। ये जो सीड डिस्पर्सल प्रोसेस में बैट्स जो है वाइटल रोल प्ले करता है, ये बताया जा रहा है। ठीक है, और इनकी जो कंजर्वेशन स्टेटस है वेरी इंपॉर्टेंट है। आईयूसीएन रेड लिस्ट में तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, लिस्टेड है, पर हमारा जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है ना दोस्तों, it has not been accorded legal protection under the act. This is very important. अभी तक इनको एक लीगल प्रोटेक्शन नहीं मिला हुआ है, तो आप ध्यान दीजिएगा। तो दोस्तों पार्ट 1 वीडियो मैं इधर खत्म कर रहा हूं, पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4 में जल्दी लेके आऊंगा। जाने से पहले national board for wild life के बारे में मैंने आपको एक बार बताया था ना, वेरी इंपॉर्टेंट है, कुछ बेसिक डिटेल्स देख लेते हैं। This is a statutory board constituted officially in 2003 under the Wildlife Protection Act 1972। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर बनाया था, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, तो इस एक्ट से ही बना था ये बॉडी।
कब? 2003 में। ये चेयर करता है प्राइम मिनिस्टर, वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों। और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है promotion of conservation and development of wild life and forest. And ये बोर्ड जो है एडवाइजरी नेचर है, मतलब इनकी जो एडवाइस है ये बाइंडिंग नहीं है, नॉन बाइंडिंग है। They can only advise the government for policy making for conservation of wildlife. It is an important body because it serves as an apex body for the review of all wildlife related matters. देखिए वाइल्ड लाइफ रिलेटेड मैटर्स में सबसे टॉप अपेक्स बॉडी है national board for wild life. Obviously बात है क्योंकि इसका चेयर कर रहा है प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। अब देखिए इनका मेजर काम जो है ना, approval of projects in around national parks and sanctuaries. देखिए वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड जितने नेशनल पार्क्स है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, इनके आसपास कोई प्रोजेक्ट्स लेके आना है तो इसका approval national board for wild life से लेना जरूरी है, ठीक है। एंड इसका एक स्टैंडिंग कमेटी है, वो चेयर करता है minister of environment forest and climate change. पर पूरा नेशनल बोर्ड का जो चेयरमैन कौन है? प्राइम मिनिस्टर है। The standing committee approves all the projects falling within protected wildlife areas और within 10 kilometre of them. देखिए वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो स्टैंडिंग कमेटी है जिसका चेयरमैन है minister of environment forest and climate change, ये अप्रूव करता है जितने भी प्रोजेक्ट्स है जो प्रोटेक्टेड वाइल्ड लाइफ एरियाज और विद इन 10 किलोमीटर उधर जितने भी प्रोजेक्ट्स है उनका अप्रूवल देता है स्टैंडिंग कमेटी, राइट दोस्तों। तो ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूं, अगले वीडियो में मिलेंगे। Thanks for watching, bye bye, have a nice day.